हेलो एवरीवन, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। देखिए, आज अपने इस चैनल में मैं XL size के जेंट्स का sweater का measurement लेके आई हूँ। यह half sweater है। इसके लिए देखिए, हमने 110 फन 100 फंदे हमने बॉर्डर में ले रखा है। बॉर्डर बनाने के बाद हमने 110 फंदे लिए हैं ऊपर। फिर हमने ये डिज़ाइन बनाया है। ये डिज़ाइन हमारे चैनल में डाला हुआ है। 21 इंच इसके लंबाई है। 21 इंच हम लंबाई बनाने के बाद दोनों साइड से पाँच, चार, दो, एक, फिर इधर से हम पाँच, चार, दो, एक करके दोनों तरफ़ से बाजू घटाएँगे। जैसे ही हम पाँच पाँच घटाना शुरू करेंगे यहाँ, इसी समय हम यहाँ से गला घटाना भी भी गला हमने बनाया है, भी गला घटाना शुरू करेंगे। बाजू को पाँच, चार, दो, एक के बाद हम बंद कर देंगे घटाना, लेकिन गले की घटाई हमारी दस इंच जाएगी। यहाँ से बाजू से, यहाँ से कंधे तक दस इंच हमने इसकी लंबाई रखी है। ऊपर हमने अट्ठाईस फंदे लिए हैं तो गले घटाते हुए हम अट्ठाईस फंदे तक ले आना है इसे। फिर देखिए हमने पीछे साइड में, बैक साइड से, बैक साइड में भी हमने उसी प्रकार बनाया, नीचे से इक्कीस लंबाई रखा है। फिर पाँच, चार, तीन, पाँच, चार, दो, एक करके गला घटाया, बाजू घटाया है। देखिए गले में हम चार सिलाई इक्कीस दस इंच आने के उस चार सिलाई पहले हमने बीच में इसे अट्ठाईस फंदा, इधर से अट्ठाईस फंदा कंधे रख के बीच वाले फंदे को हमने बंद कर दिया और दो दो सिलाई हमने बना लिया है। उसके बाद हमने कंधे को जोड़ दिया है। इस sweater बनाने का तरीका हमारे चैनल में डाला हुआ है, इसे आप देख सकते हैं। अब हम आते हैं गले के फंदे के लिए। गले के फंदे में हम पैंसठ फंदा इधर, पैंसठ फंदा इधर लेंगे और पीछे हमने चालीस फंदा ले रखा है। बाजू के लिए हमने पैंसठ फंदा सामने की ओर से, पैंसठ फंदा बैक साइड से, दोनों तरफ़ से पैंसठ पैंसठ फंदा, यानी कि 130 फंदा हमने लिया है बॉर्डर में। इधर भी लिया है 130 फंदा। आठ सिलाई हमने इसे बनाई है। आप चाहें तो इसे दस सिलाई भी बना सकते हैं। गले में हमने दस सिलाई बनाया है बॉर्डर का। अगर आपको ये डिज़ाइन देखना है या sweater बनाने का तरीका देखना है तो हमारे चैनल में डाल रखा है हमने कैसे कैसे हमने बनाया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.